हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 9 सितंबर और आज सभी की अपडेट्स आपको मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ। ये कुछ अपडेट्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी इस वीडियो में। दोस्तों एक और बात आपको कहना चाहूँगा कि वीडियो को दोस्तों पूरा देख लीजिएगा, ठीक है, पूरा देख लिया करो, क्योंकि फिर आप बाद में कमेंट करते हो, वीडियो को बिना देखे आप कमेंट करोगे और जो बात आपने पूछी हुई होती है वो मैंने वीडियो में बताई हुई होती है। तो प्लीज़ एक बार वीडियो को पूरा देख लिया करो, फिर भी अगर कुछ पूछना हो आप आपने तो आप फिर पूछ सकते हो, बट एक बार वीडियो को तो देख लिया करो, क्योंकि इसमें मैंने बहुत कुछ बताया होता है। सुबह वाली वीडियो होती है, उसके बाद जो वीडियोज़ होती हैं उसमें भी मैंने सब कुछ बताया होता है, जो आपसे ही रिलेटेड जो यहाँ पे मैं बातें करता हूँ, जो आपके क्वेश्चन होते हैं उसके बारे में भी मैं बात कभी-कभी यहाँ पे कर लेता हूँ, ठीक है। तो वीडियो को प्लीज़ पूरा देख लिया करो, फिर उसके बाद अगर कोई इशू हो आपको फिर कमेंट किया करो, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बताऊँगा, फिर आप पूछोगे कब आएगा रिजल्ट, कब आएगा, ठीक है। तो इतना टाइम थोड़ा मेरे पास है नहीं और सभी का रिप्लाई करना बहुत मुश्किल हो रहा है, तो आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देख लिया करो, ठीक है। चलिए तो दोस्तों शुरू करते हैं पहली अपडेट से। तो ये रही, हिमाचल में 24 घंटों में कोरोना के एक सौ तिरसठ नए केस, एक सौ अड़तीस हुए ठीक, कांगड़ा में 38, शिमला में 28, मंडी में 25, हमीरपुर में 20, बिलासपुर में 15, ऊना में 12, कुल्लू में 8, चंबा में 8, किन्नौर में 4, सोलन में 3, लाहौल स्पीति में 2। आज जो है कुल संक्रमितों की कुल संक्रमितों की संख्या की बात करें तो इक्कीस दो लाख पंद्रह हज़ार चौहत्तर और एक्टिव केस की बात करें तो एक एक हज़ार सात सौ तीन और अब तक जो है दो लाख नौ हज़ार सात सौ अड़तालीस जो है ठीक हो चुके हैं, ठीक। तो ये लेटेस्ट अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देख लेते हैं। मनाली लाहौल की चोटियों पर हल्का हिमपात, शिमला कांगड़ा में बारिश, मौसम में बदली करवट, प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों के लिए 12 सितंबर तक येलो अलर्ट जारी। तो ऊंचाई वाले क्षेत्रों में सेब तुड़ान तुड़ान हुआ बाधित, धान के लिए बारिश लाभदायक। तो ये दोस्तों यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट है। और एक और आप कभी कभी कमेंट करते हो को कोई यहाँ पे कि जो सुबह जो वीडियो होती है इसमें बस एजुकेशन से रिलेटेड मतलब जो आप बताया करो। दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि ये सुबह वाली वीडियो में ही मैं बताता हूँ पूरी अपडेट्स, मतलब जितने भी अपडेट्स होती हैं मिक्स ही मैं बता देता हूँ ताकि सभी अपडेट्स आप तक पहुँच पाएँ। और उसके बाद जो अपडेट आते हैं वो मैं एजुकेशन से ही रिलेटेड आपको पूरे दिन में देता रहता हूँ, ठीक है। बस ये सुबह वाली वीडियो होती है, इसमें मैं आपको पूरा कंप्लीट बता देता हूँ कि आज क्या क्या अपडेट्स आई हुई आई हुई हैं टोटल पूरी कुल मिला के, तो वो मैं इस वीडियो में बताता हूँ। इसके बाद जो जितनी भी आपको वीडियो मिलती हैं वो आपको सिर्फ एजुकेशन से रिलेटेड ही मिलती हैं, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पे अपडेट है दोस्तों।
और ये आप देख लो, ठीक। और इसके अलावा दूसरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना himachal updates, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, क्योंकि यहाँ पर मैं तीन ही वीडियोस अपलोड कर पाता हूँ इस चैनल के ऊपर, तो कुछ इंपॉर्टेंट होता है तो मैं वहाँ पर भी पब्लिश कर देता हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही। तो राजनीतिक सिफारिश के आधार पर हुआ हेड टीचर का तबादला हाईकोर्ट ने किया रद्द। हाईकोर्ट की टिप्पणी प्रशासनिक विभाग के अधिकार को हथियाना निर्वाचित प्रतिनिधि के हाथ में नहीं। नाचन के विधायक, तो यहाँ पे ये कुछ यहाँ पे अपडेट है। और राजनीतिक सिफारिश के आधार पर किए हेड टीचर के तबादले को गंभीर गंभीरता से लेते हुए हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया है। ओके चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। संजौली और संध्यकालीन सांध्यकालीन कॉलेज में पीजी के दाखिले जल्द होंगे शुरू। तो विश्वविद्यालय में दाखिले से वंचित रहने वाले विद्यार्थी कर सकेंगे रेगुलर कोर्स, ऑनलाइन करने होंगे आवेदन। 16 सितंबर से संजौली कॉलेज में शुरू होगी दाखिला प्रक्रिया। तो दोस्तों ये कुछ यहाँ पे अपडेट है। संजौली कॉलेज में यह रहेगा शेड्यूल, तो शेड्यूल भी यहाँ पे बताया गया है। तीस सीटें यहाँ पे हिंदी में रहेंगी, ठीक है। और इसमें जिन्होंने विश्वविद्यालय में परीक्षा दी है, यानी कि एंट्रेंस दिया है, वो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इन कोर्स दोनों कोर्स में सत्ताईस सब्सिडाइज और तीन नॉन सब्सिडाइज सीटें जो हैं रखी गई हैं। ओके, पीजीडीसीए कोर्स में चालीस सीटें रखी गई हैं और बीस बीस सब्सिडाइज और बीस नॉन सब्सिडाइज सीटें हैं। कॉलेज सत्ताईस सितंबर की पहली प्रवेश मेरिट जारी करेगा, ठीक है। तो ये भी आप देख लो। और इवनिंग कॉलेज में पाँच पीजी कोर्स, तो ये भी I think मैं आपको पहले बता चुका हूँ, बीस सितंबर इसकी लास्ट डेट अप्लाई करने की, और बाईस सितंबर को आपकी पहली मेरिट लिस्ट जो है यहाँ पे जारी कर दी जाएगी, ठीक है। आर के एम बी कोर्ट शेयर में पंद्रह तक आप जो है दोस्तों इसके लिए आवेदन कर सकते हो, ठीक। तो ये आप दोस्तों देख लो कि अगर पीजी एंट्रेंस जैसे Hpu में या धर्मशाला रीजनल सेंटर में आ, ना बने काम, तो फिर आप यहाँ पे इन जगहों पे भी अप्लाई कर सकते हो। पीजी के लिए अलग अलग एडमिशन होती हैं, उसके लिए आपके प्रोस्पेक्टस एडमिशन होती हैं अलग अलग, जितने भी पीजी कॉलेज हैं पूरे हिमाचल में वहाँ पे, ठीक है। तो आप उनकी वेबसाइट लगातार चेक करते रहना, क्योंकि ये तो है नहीं कि सभी का Hpu में ही नंबर पड़ जाएगा, ठीक है। ये तो है नहीं कि सभी को वहाँ ही सीटें मिल जाएंगी, तो जिनको नहीं मिलेंगी तो और कॉलेज भी होते हैं, गवर्नमेंट कॉलेज, जो पीजी के गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं, वहाँ पर भी आपका नंबर पड़ सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही। छात्रों के लिए छोटा पड़ने लगा विश्वविद्यालय का पुस्तकालय, चौबीस घंटे सेक्शन खुले खुलने से होगी सुविधा, और सुबह दस बजे से पहले भर जाता है पुस्तकालय। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। अब बेटियों को मिलेगी एनडीए के जरिए भारतीय सेना में जगह। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद केंद्र सरकार का बड़ा फैसला, सरकार के शीर्ष अदालत को दी जानकारी, मंगलवार देर शाम को ही निर्णय लिया। सितंबर की परीक्षा नवंबर के लिए टाली, अस्थायी तौर पर परीक्षा में शामिल करने का दिया था पहले आदेश। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। देश में इलेक्ट्रिक वाहनों के उपयोग में मॉडल राज्य बनेगा हिमाचल। सरकार खरीद में देगी रियायत, पुराने की जगह इलेक्ट्रिक वाहन खरीदने के लिए लोगों को करेंगे प्रेरित। समीक्षा बैठक में परिवहन मंत्री ने लिया निर्णय, नादौन में बना ट्रांसपोर्ट नगर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। प्रदेश के एक दशमलव नौ लाख विद्यार्थियों को पंद्रह से मिलेगी जेई नीट की कोचिंग सुविधा। स्वर्ण जयंती विद्यार्थी अनुशिक्षण योजना के तहत छात्र छात्राओं को मिलेगी सुविधा। हर घर पाठशाला अभियान के माध्यम से नौवीं से बारहवीं के विद्यार्थियों को होगा लाभ। हर सप्ताह पंद्रह से अठारह घंटे की लाइव कक्षाओं के साथ होगा शंकाओं का समाधान। स्कूल शिक्षा बोर्ड कार्यालय में आज होगी संगोष्ठी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। दोस्तों ये जो है आपके लिए एक, अप, एक अपडेट है, ये है M D M S Ayurveda final year final year batch दो हज़ार अठारह एनुअल थ्योरी एग्जामिनेशन जो इनके अक्टूबर में होंगे और उसके लिए जो है आपके एग्जामिनेशन फॉर्म भरना स्टार्ट हो गए हैं। 20 सितंबर इसके लिए लास्ट डेट है। 20 सितंबर तक जो है आपके फॉर्म यहाँ पे पहुँच जाने चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपके यूनिवर्सिटी के हिसाब से चार्जेस लगेंगे, ठीक, यहाँ पे लिखा हुआ है, बाकी आप पूरा देख लेना, ठीक है। इनके लिए ये एग्जामिनेशन फॉर्म भरने की डेट आ गई है। ओके, चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये है आई शेड्यूल वालों के लिए अपडेट। तो यहाँ पे कहा गया है जनवरी और जून बैच के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएट और डिग्री डिप्लोमा वाले, तो उनके लिए डेट शीट आ चुकी है। पच्चीस को आई थी, सत्ताईस को और दो अगस्त को। ये आ, सभी डेट शीट आप देख लेना, जिनका भी एग्ज़ाम होगा तो इस हिसाब से आपके एग्ज़ाम होंगे, ये डेट शीट के हिसाब से, ठीक है। जो पच्चीस को भी आई होगी किसी की, किसी की सत्ताईस को आई होगी, किसी की दो अगस्त को, सितंबर को आई होगी, तो उस हिसाब से आप देख लेना कि आपका एग्ज़ाम कब है, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि रेगुलर वालों के साथ ही आपके एग्ज़ाम भी होते हैं। ओके, जून और जनवरी बैच के लिए यहाँ पे कहा गया है, ठीक। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही बीएड और एमएड की परीक्षाएँ सत्ताईस से। तो दोस्तों बीएड और एमएड की परीक्षाएँ जो हैं उनका शेड्यूल आ चुका है। कल मैंने वीडियोस अपलोड कर दी थी बट उसका नोटिफिकेशन नहीं गया था, तो अभी मैं इसलिए ही आपको तभी बता रहा हूँ ताकि आप सभी को पता चल सके। पता तो चल गया होगा, ठीक है, बट हो सकता है कईयों को अब भी पता ना हो, तो उनके लिए अपडेट है कि बीएड और एमएड की डेट शीट जो है आ चुकी है सेकंड फोर्थ सेमेस्टर की, जिसे जो है आप डाउनलोड कर पाओगे मेरे Telegram चैनल से। Telegram चैनल का नाम है Bharat updates, ठीक है, वहाँ से आप डाउनलोड इसको कर सकते हो। ओके ओके, तो दोस्तों इसके बाद मैं आपको बात यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो आपका एक बहुत ज़्यादा ये आ रहा है, फिर से मैं आपको बता देता हूँ, बट अब नहीं बताऊंगा इसके बाद, ठीक है। वीडियो को देख लिया करो, आप देखते नहीं हो फिर कमेंट करते हो। तो बीएड के बारे में क्या है कि आप पूछ रहे हो कि बीएड एंट्रेंस रिजल्ट कब आएगा। दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि पिछली बार के हिसाब से पंद्रह दिन मैक्सिमम बोले थे, बट अभी लेट हो गया काम, ठीक है, उससे भी ज़्यादा टाइम यहाँ पे हो गया है। हो सकता है कभी-कभी लेट भी हो जाता है, Hpu का पता नहीं होता कि कब रिजल्ट निकालना है, कब क्या होता है, ठीक है। तो आपका रिजल्ट कभी भी आ सकता है, मैं फिर यही बोलूँगा कि आपका रिजल्ट कभी भी आ सकता है, जो बीएड एंट्रेंस का रिजल्ट है, ठीक है। आप इतनी टेंशन मत लिया करो, ठीक, कभी भी आपका रिजल्ट आ सकता है। अभी फिर आप कमेंट करके पूछोगे रिजल्ट कब है, तो मैं रिप्लाई नहीं कर पाऊँगा, ठीक है। यहाँ पे क्योंकि मैं बहुत बार पहले भी बता चुका हूँ कि आपका रिजल्ट कभी भी आ सकता है। काउंसलिंग के लिए मैं नहीं बोला था, तो काउंसलिंग पिछले कल आ गई थी, बोला था ना आपको, तो काउंसलिंग पिछले कल उसका शेड्यूल आ गया था कुछ सब्जेक्ट का, अभी बाकी का भी धीरे धीरे आ जाएगा। और काउंसलिंग की दोस्तों यहाँ पे बात कर लूँ कि काउंसलिंग ऑफलाइन होगी या ऑनलाइन, तो दोस्तों जब वहाँ पे काउंसलिंग का नोटिफिकेशन आएगा ना, तो वहाँ पे लिखा होगा कि आपकी काउंसलिंग ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन होगी, ठीक है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे वो मैं आपको पूरा बता देता हूँ, ठीक है। कल आई थी, कल भी मैंने आपको बता दिया था कि एमबीए की ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरह से वो वहाँ पे सेंड कर सकते हैं काउंसलिंग के लिए अपने फॉर्म। और जो फिजिक्स की थी वो आपको वहीं पर जाना पड़ेगा फिजिक्स वालों के लिए, ठीक है। फिजिक्स की काउंसलिंग के लिए आपको वहीं पे एड्रेस दिया था, वहाँ पे डिपार्टमेंट ऑफ फिजिक्स, वहाँ पे आपको जाना है फिजिक्स की काउंसलिंग के लिए। तो कल वाली वीडियो देख लेना जिन्होंने नहीं देखी है, ठीक है। बाकी कोई अपडेट होगी तो वो आपको बताऊंगा, उसके बारे में आपको टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। रिजल्ट आपका कभी भी आ सकता है, ओके। तो ये थी दोस्तों आज की इंपॉर्टेंट अपडेट्स। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। और दोस्तों यहाँ पर एक और जो है इम्पोर्टेंट अपडेट है कि आपके पीजी के एडमिट कार्ड यहाँ पे थोड़ा सा गलत लिख गया है, एच पी बी एड हो गया यहाँ पे, H P B Ed admit card नहीं निकल रहा, तो ये पहले का ही ये था क्योंकि इतना टाइम नहीं था मेरे पास, तो यही थोड़ा सा चेंज करने को रह गया है। तो पीजी के एडमिट कार्ड को लेकर आपके क्वेश्चन आ रहे थे, तेरह से एग्जाम था दोस्तों, अभी आप ट्राई करना, आज से शायद आज से आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएँ पीजी के, ठीक है। अभी मुझे पता नहीं है कि एडमिट कार्ड आ गए हैं नहीं आए हैं, क्योंकि मेरे पास आईडी वगैरह नहीं है, ठीक है। तो आप चेक करना। और दूसरा ये था कि पीजी के सेंटर के बारे में आप पूछ रहे थे दोस्तों, वहाँ पे नोटिफिकेशन तो आया था, वो तो मैंने आपको दिखा दिया था। बाकी आप एक बार Hpu से कॉन्टैक्ट करके पता कर लेना कि वो चेंज का ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा है, होंगे भी चेंज या नहीं होंगे, ठीक है। एक बार आप Hpu से कॉन्टैक्ट कर लेना कि जो पीजी सेंटर हैं, जो आप नियर बाई सेंटर की बात कर रहे थे, तो वो एक बार आप Hpu से कॉन्टैक्ट कर लेना, ठीक है। तो ये थोड़ी सी यहाँ पे गलत हो गई है line, H P B Ed admit card, यहाँ पे पीजी एडमिट कार्ड लिखना था, ठीक है। तो यही थी दोस्तों आज की इंपॉर्टेंट अपडेट्स। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.